अस्सलाम अलेकूं, आदाब नमस्कार मेवात कैसे है कैसे बाजो नाओ मेवात कैसे है कैसे बाजो नाओ कोण मुलक कोण बसायो गाओ मेवात इलागा मेव कौम के आबादी की वज़े से मेवात कहलाता है नू तो सारी जाती बसा एक ही साथ नू तो सारी जाती बसा एक ही साथ अपर मेवगणी तादात में नू बाजे मेवाद मेवाद शब्द के बारे में इतिहासकारों की अलग-अलग राए रही है इतिहासकर कर्नल टाइड ने मेवाद को मीरात लिखा मीराद इसलिए क्योंकि यहां मीर जाती रहा करती थी मेवाद चारों तरफ पहाडों से घिरा हुआ है और करनल टाड के नुसार पहाड के आसपास रहने वाली जाती को पहाडी जाती होने की वज़े से मीर जाती नाम रखा गया इसी मीर जाती के नाम पर मेवाद को मेरात या मेवाद नाम रखा गया इसी तरह मेवाद और मेवाद को भी मेवाद के तरह पहाड़ी छेत होने की वज़े से उसका नाम मेरवाद या मेवाद रखा गया मुरक्काई मेवाद के लेखक शिरी सर्फ अलावदीन के अनुसार मेवाद पहाड़ी छेतर है और संस्कृत भाषा में मेर पहाड़ को कहते हैं इसलिए इसका नाम मीरात या मेरात रखा गया जो धीरे धीरे बोलचाल की वज़े से मेवाद शब्द से मशूर हो गया इसी तरह मेवाद का तज़करा पृत्वी राज के जमाने में मशूर शायर कुबेचन ने भी किया था और मशूर शायर कुबेचन ने मेवाद को मेवाद या मीरात ही लिखा था दुनिया में कई सारे ऐसे छेत्र हैं या इलाके हैं जिनका नाम उनमें जादा रहने वाली आबादे या कौम की वज़े से पड़ा इंपेरियल गज़ेटर ओफ इंडिया 1908 के मताबिक मेवात इलाका अपने नाम को मेवों से बना हुआ मानता है और मेवात इलाका मेवों से बना हुआ इसके और भी बहुत सारी मिसाल मुजूद है मसलन मेवाड मेवाड में कई जिले मेवाओं के नाम पर है जिन में मेव आबाद है मेरता नामक कसभा भी मेवों नहीं बसाय था अजमेर जिले में दो बस्तियां मेवकला और मेवखुद मुजूद है इसी तरह गुड़गाओं में दो गाओं मेदावास और मेवगा है मेवली कहते हैं मौजूद है यह सब बाते इस बात का सुभूत है कि मेवों नहीं इस छेत्र का नाम मेवात दिया है यह मेवों की भूमी है यह मेवों का पर्देश है मेव कौम के आबादे की वज़े से इस छेत्र का नाम या इस इलाका का नाम मेवात रखा गया ना कि इस छेत्र में रहने की वज़े से इस कौम का नाम मेव रखा गया यही लोग जब मेवात से बाहर कहीं जाते हैं किसी और शहर में जाते हैं तो मेवाती कहलाते हैं मेवात के निवा से मेवाती कहलाते है मेवात का हर बाशंदा चाहे मुस्लिम हूँ या गैद मुस्लिम मेवात से बाहर मेवाती के नाम से ही चाना जाता है यहां की बोली भी मेवाती के नाम से ही मश्यूर है यहां मेवाती ही बोली जाती है इंदुस्तान के दूसरे शहरों में जहां मेव कौम आबाद है उनकी महलों को मेवाती महला कहते है या मेवातीन के नाम से पुकारा जाता है मेरी खुश किसमती है मैं उस सरजमी से तालुक रखती हूँ जिसमें हमारे बजरुगों ने देश की आन बानशान के खातिर मुगलों से लेकर अंग्रेजों से लड़ाई लड़ी और अपनी जान गवएं और हजारों की तादात में शहीद हो गए मुझे अपने नाम के पीछे मेवाती लगाने में फक्र महसूस होता है मुझे फक्र है मैं मेव कौम से तालुक रखती हूँ और मुझे मेवाती होने पर गर्व है जै भारत जै मेवात